सत्रह बार मारपीट, एसिड अटैक और gang rape, ये सब कुछ हुआ एक ऐसी लड़की के साथ जो दूसरों के लिए कुछ करना चाहती थी। हौसले और जज्बे की मिसाल ये शख्सियत हैं Sunita Krishnan।
I've been personally, uh, you know, assaulted more than 17 times in my life.
साल 1972 में बेंगलुरु में जन्मी Sunita krishnan ने महज आठ साल की उम्र में मानसिक रूप से दिव्यांग बच्चों को डांस सिखाना शुरू कर दिया था। 12 साल की हुई तो झुग्गियों में रहने वाले बच्चों के लिए स्कूल खोला। 15 साल की उम्र में जब सुनीता एक गाँव में बच्चों को पढ़ाने के इंतज़ाम में जुटी थी, तभी गाँव के दबंगों ने उन पर जानलेवा हमला किया और gang rape किया। इस हमले में सुनीता का एक कान खराब हो गया। इस खौफनाक घटना के बाद सुनीता की ज़िंदगी दहशत और दर्द से भर गई, लेकिन मुश्किल हालात में भी उन्होंने हार नहीं मानी। सुनीता बाईस हजार से ज़्यादा महिला और बच्चियों को यौन तस्करी से आज़ाद करवा चुकी हैं, जिनमें साढ़े तीन साल की बच्ची भी शामिल है। Sunita krishnan ने उन्नीस सौ छियानवे में प्रज्वला नाम की एक संस्था बनाई, जो महिलाओं और लड़कियों की तस्करी के खिलाफ आवाज़ बुलंद करती है। सुनीता महिलाओं को जिस्म फरोशी के जाल से निकालकर उन्हें कुछ ऐसा काम सिखाती हैं जिससे वे खुद को मजबूत समझ सकें, वे कमाकर अपने परिवार को पाल सकें। साल 2016 में Sunita krishnan को पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया। उन्हें मदर टेरेसा अवार्ड भी मिल चुका है। Sunita krishnan केबीसी के कर्मवीर एपिसोड में भी शिरकत कर चुकी हैं। केबीसी के मंच पर सुनीता ने बेबाक राय रखी थी। सुनीता का कहना है, मानसिक प्रताड़ना और खौफ हत्या से कहीं ज़्यादा भयानक है। वे कहती हैं, मैं रेप पीड़िता नहीं हूँ, बल्कि फाइटर हूँ। जब मेरे साथ सामूहिक बलात्कार हुआ तो समाज का जो रवैया मैंने अपने प्रति देखा वो बेहद कष्टकारी था। लोग मुझसे ही सवाल करते थे, तुम गांव क्यों गई? किसी ने नहीं पूछा कि उन दबंगों ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। कितनी महिलाएं हैं जो बेची जाती हैं, जिस्म फरोशी में ढकेली जाती हैं। उनके साथ तो यह हर रोज हो रहा है, उन्हें बचाना है। सुनीता कहती हैं, मैंने कोई गलती नहीं की। मैं नहीं चाहती कि मेरी पहचान छुपाई जाए। गलत वो हैं जो रेप जैसे घिनौने काम को अंजाम देते हैं। मुंह छिपाने की ज़रूरत उन्हें है, मुझे नहीं।